Hello friends, myself Dr. Sushila Senni, Gynecologist and Obstetrician और जैसे कि मैं बता रहीं कि मैं गाइनेकोलोजिस्ट हूँ और जैसे कि आप सभी जानते भी हैं तो मैं आज आपसे बात करने जा रहे ही common gynec problems के बारे में यानि कि females को generally क्या-क्या problems हो सकती है या generally यूँ कह सकते हैं कि हमारे पास OPD में या hospital में जो generally females आती हैं वो क्या-क्या complaints लेके आती हैं हो सकता है कि कोई complaint आप से related हो और आपको उसके अपने सवाल का जवाब मिल जाए आप डौक्त्र के पास नहीं जा पा रही हो और आप डौक्त्र से नहीं पूछ पा रही हो कि यह आपकी problem है और हो सकता है कि आपको इंपता नहीं है कि यह problem भी है तो मेरे साथ बने रहे इस वीडियो में तो common gynex problems के बारे में आप समझ पाएंगे और उनके इलाज के बारे में और उनकी समाधान के बारे में आप जान पाएंगे तो जो सबसे common problem है जिसके लिए सबसे ज़ादा ladies हम से मिलती है वो है white discharge white discharge यानि की वजाइना से होने वाला सफेद पानी या यू कह सकते हैं की गीला पंजो रहता है उसको जनरली यह मिथ होता है कि जितना भी white discharge आता है वो बिमारी वाला होता है पर मैं आपको यहां सबको एक ही बार समझाना चाहूंगे जो भी white पाने वजाइना से आ रहा है वो बिमारी वाला नहीं होता है physiological भी होता है यानि की नॉर्मल भी होता है जैसे अपने मूह में लार आती है वैसे ही योनि दवार से या पच्चे दानी का जो मूह होता है सर्विक्स होती वहां से भी डिस्चार्ज जाता है जो कि अपसल्यूटली नॉर्मल होता है और जो वजाइना को गीला रखने के लिए यानि योनिर मार्ग को लुब्रिकेट रखने के लिए नॉर्मल एक फिजियोलोजिकल प्रोसीजर है जो होना चाहिए नहीं तो अकर यह स जाती है तो ऐसा नहीं होना चाहिए तो जो महीने के बीच के दिनों में पानी आता है वह अपसल्यूटली नॉर्मल होता है लेकिन यदि आपको पानी आने के साथ खुजली है जलन है या दर्द है या और किसी प्रकार का ब्लड मिक्स दिस्चार जा रहा है तो डेफिनेट चीना तो अब ही यह पता होना चैना कि कि नॉर्मल क्या है तो हम ब्लीरिंगे यदि आपको 21 धन से लेकर 35 दिनें की बीच में आता है तो लेकिन होती है अगर साथ दिन तक भी होती है तो भी नाउमल कौन्ट होती है आप अनो Rig budget को कैसने पहले पिरेड या 35-45 दिन से वह उपर पिरेड आता है तो अब नॉर्मल कह सकते हैं एक से एक दिन से भी कम होती है तो उसको कम ब्लीडिंग बोल सकते हैं या फिर आपको साथ दिन तक लगाता है याने कि एक दिन में आपको तो इस तरीके के आपको कोई समस्या है कि आपका बहुत जल्दी जल्दी आता है कि आपको शरीर में खून की कमी हो जाएगी और आगे चलकर यह प्राब्लम दे सकता है और इसके बहुत सारे कारण होते हैं हैवी ब्लीडिंग के जो कि हमने एक अलग वीडियो में कवर किये हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक में जाकर उसे देख सकते हैं यदि आपको पीरेट्स के दौरान बहुत ज़दा दर्ध होता है तो वह चिन्ता जन्नक इस्तथी हो सकती है क्योंकि यह एंडो मेट्रियोसिस को इंडिकेट करता हूँ और endometriosis आजकल होने वाली बहुत common विमारी दस में से एक महिला को endometriosis पाया जाता है, endometriosis के अंदर periods के टाइम पे काफ़ी जदा pain होता है, periods के अलावा भी pain हो सकता है, lower abdomen के अंदर इसके अलावा आपको intercourse के टाइम पे काफ़ी जदा pain हो सकता है, किसी किसी को potty पास करने मे या urine पास करने में भी pain होता है, और किसी को महिने भर भी दर्थ बना रहता है, तो ऐसे इस्तिती में आप डॉक्टर से संपर करके अपने सोनोग्राफी ज़रूर करवा लीजे, जिससे कि आपको ये पता चल जाए, कि कहीं आपको endometriosis तो नहीं है, periods में अगर pain जदा रहता तो हो सकता है कि आपको endometriosis के अलावा, fibroids हो सकते है, polyp हो सकता है, और किसी प्रकार की समस्या हो सकती है, तो सोनोग्राफी से सारी समस्याइआं का आसानी से पता लगाया जा सकता, और सभी समस्याँ का adobin से ilaj संभा हो है, इसके अलावा किसी-किसी ladies को यदि वो pregnancy के ही होती है तो आपको इन फर्टिलिटी का चेक अप कराना चाहिए लेकिन यदि आपके उम्र जादा है यानि कि 35 साल से उपर है या आप हस्बंड वाइफ अलग लग रहते हैं और कभी कबार मिल पाते हैं तो डॉक्टर के सहयोग से आप जल्दी प्रेगनेंसी एचीव कर सकत इसके अलावा आपको इंटर कोर्स के दौरान प्राब्लम हो सकती है यानि कि हो सकता है कि आपको इंसर्शन प्राब्लम हो या इंटर कोर्स के टाइम पे पेन होता हो तो ऐसे सिती में कई बर वजाइना में इंफेक्शन हो सकता है या बच्चेदानी के अंदरूनी कोई तक पर लाव भी यदि आपको लगता है कि कोई ऐसी और प्रॉब्लम है जो आप हमसे डिसकस करना चाहती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखके पूछ सकती हैं मैं या मेरी टेम में से आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करें और यदि फिर भी आपको लगता है कि आप वीडियो के आपको नोटिफेकेशन मिलते रहे हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जैनकार के साथ तब तक नमस्कार